हाँ तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Akash sharma, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे youtube channel sharma ji classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान के 25 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ऐसे प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे जो कि पहले कई बार व्यापम की परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और जिनके आगे भी व्यापम की परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो जल्दी इस चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही में bell icon को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही दोस्तों आप हमारे whatsapp group से ऐड होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर Join लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे whatsapp group से ऐड कर दिया जाएगा, जहां पर आपको हमारे सभी वीडियो लेक्चर के पीडीएफ फाइल जो है बिल्कुल फ्री मिलेंगे। तो बिना देर किए दोस्तों चलेंगे सीधा वीडियो की तरफ, देखेंगे आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आज का पहला प्रश्न दोस्तों हमारा, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मध्यप्रदेश के किस जिले में स्थित है? पहला ऑप्शन है आपका होशंगाबाद, दूसरा ऑप्शन है सिवनी, तीसरा ऑप्शन है सीधी और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका मंडला। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर चौथा, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो दोस्तों मध्यप्रदेश के किस जिले में है? मंडला जिले में। ठीक है, बढ़ेंगे दोस्तों अगले वाले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है दोस्तों, चंबल नदी का उद्गम स्थल किस जिले में है? जी हाँ, आपसे एग्जैक्ट जगह नहीं पूछी, क्या पूछा है दोस्तों कि चंबल नदी का उद्गम स्थल किस जिले में है। पहला ऑप्शन है आपका रीवा, दूसरा ऑप्शन है आपका शिवपुरी, तीसरा ऑप्शन है आपका ग्वालियर और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका इंदौर। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चौथा इंदौर। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर चौथा इंदौर। क्योंकि जो दोस्तों चंबल नदी का उद्गम होता है ये होता है जानापाव पहाड़ी से, जो कि कहाँ पर स्थित है? महू में स्थित है, जो कि इंदौर जिले में आता है। ठीक है, ये वाला प्रश्न दोस्तों जब मैंने आपको मध्यप्रदेश की प्रमुख नदियां पढ़ाई थी वहां पर बताया था। अगर आप मध्यप्रदेश की नदियों के बारे में डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहां जाकर वो वाला वीडियो भी देख सकते हैं। बढ़ेंगे दोस्तों अगले वाले प्रश्न पर। तीसरा प्रश्न दोस्तों हमारा, मध्यप्रदेश का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? ठीक है, अगर मध्यप्रदेश के राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो दोस्तों पूछा है कि मध्यप्रदेश का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? पहला ऑप्शन है आपका संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा ऑप्शन है आपका कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, तीसरा ऑप्शन है आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका माधव राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, जो कि मध्यप्रदेश का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, बढ़ेंगे दोस्तों अगले वाले प्रश्न पर। चौथा प्रश्न है, जहाज महल कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन है आपका ग्वालियर, दूसरा ऑप्शन है आपका मांडू, तीसरा ऑप्शन है आपका पचमढ़ी और चौथा ऑप्शन दोस्तों आपका विदिशा। तो इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा मांडू। जहाज महल कहाँ पर स्थित है दोस्तों? मांडू में स्थित है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, कई बार आपकी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न की तरफ।
प्रश्न है दोस्तों पांचवा आज का हमारा, मध्यप्रदेश में इकबाल सम्मान किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? पहला ऑप्शन है आपका सांप्रदायिक सद्भाव के लिए, दूसरा ऑप्शन है आपका रचनात्मक उर्दू लेखन के लिए, तीसरा ऑप्शन है आपका राष्ट्रीय एकता के लिए है और चौथा ऑप्शन है आपका शौर्य के लिए। दोस्तों आपको बताना है कि मध्यप्रदेश में इकबाल सम्मान किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा, रचनात्मक उर्दू लेखन के लिए। ठीक है, मध्यप्रदेश में जो इकबाल सम्मान दिया जाता है ये रचनात्मक उर्दू लेखन के लिए दिया जाता है। ठीक है, चलते दोस्तों अगले वाले प्रश्न की तरफ। छठवां प्रश्न है दोस्तों हमारा, मध्यप्रदेश के निम्न पर्यटन स्थलों में से कौन सा अपने मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है? पहला ऑप्शन है आपका मैहर, दूसरा ऑप्शन है आपका भेड़ाघाट, तीसरा ऑप्शन दोस्तों आपका खजुराहो और चौथा ऑप्शन है आपका जबलपुर। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीसरा, खजुराहो। मध्यप्रदेश के इन पर्यटन स्थलों में से दोस्तों अपने मंदिरों के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? खजुराहो अपने मंदिरों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। ठीक है, बढ़ेंगे दोस्तों अगले प्रश्न पर। सातवां प्रश्न है हमारा, मध्यप्रदेश के निम्न जिलों में से किस जिले में सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला नहीं है? क्या बताना दोस्तों कि किस जिले में सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला नहीं है? पहला ऑप्शन है आपका हरदा, दूसरा ऑप्शन है आपका बैतूल, तीसरा ऑप्शन आपका छिंदवाड़ा और चौथा ऑप्शन दोस्तों आपका खंडवा। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर पहला, हरदा। जी हाँ दोस्तों, इनमें से हरदा ऐसा जिला है जहाँ पर सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला नहीं है। बाकी के जो तीन जिले आपको दिए हैं बैतूल, छिंदवाड़ा और खंडवा, यहाँ पर सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला मौजूद है। ठीक है, क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर पहला, हरदा। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर। आठवां प्रश्न है आपका, निम्न साहित्यकारों में से कौन सा मध्यप्रदेश से संबंधित नहीं है? क्या बताना है इस बार भी आपको कि इनमें से कौन सा मध्यप्रदेश से संबंधित नहीं है। पहला ऑप्शन है आपका शरद जोशी, दूसरा ऑप्शन है आपका धर्मवीर भारती, तीसरा ऑप्शन है आपका हरिशंकर परसाई और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका प्रभाकर माचवे। तो दोस्तों इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा, धर्मवीर भारती। इनमें से ये ऐसे साहित्यकार है जो कि मध्यप्रदेश से संबंधित नहीं है। बाकी के जो तीनों साहित्यकार है शरद जोशी, हरिशंकर परसाई और प्रभाकर माचवे, इन तीनों का संबंध मध्यप्रदेश से है। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा, धर्मवीर भारती। बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर। नवा प्रश्न है दोस्तों आज का हमारा, निम्न में से कौन सा सार्वजनिक प्रतिष्ठान नहीं है? पहला ऑप्शन है आपका ग्वालियर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, दूसरा ऑप्शन है आपका एल्केलाइड फैक्ट्री नीमच, तीसरा ऑप्शन है आपका Bharat heavy vehicle electrical limited, चौथा ऑप्शन है आपका भोपाल लेदर फैक्ट्री। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर चौथा, भोपाल लेदर फैक्ट्री। इनमें से आपको क्या बताना था दोस्तों कि निम्न में से कौन सा सार्वजनिक प्रतिष्ठान नहीं है। बाकी के जो तीनों आपको दिए ये सार्वजनिक प्रतिष्ठान है, और आपका जो चौथा ऑप्शन है भोपाल लेदर फैक्ट्री, ये सार्वजनिक प्रतिष्ठान नहीं है। ठीक है, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर चौथा, भोपाल लेदर फैक्ट्री। बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर। प्रश्न है अगला, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, गोर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? अगर आप मध्यप्रदेश की प्रमुख जनजाति के बारे में डिटेल से वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां जाकर वो वाला वीडियो भी देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको बताना है गोर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है। पहला ऑप्शन है आपका भील जनजाति से, दूसरा ऑप्शन है आपका गोंड जनजाति से, तीसरा ऑप्शन है आपका मुड़िया जनजाति से और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका बैगा जनजाति से। तो इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर तीसरा, मुड़िया जनजाति। गोर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है दोस्तों? मुड़िया जनजाति से। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर। प्रश्न है अगला, सतना में सन 1873 में भरहुत स्तूप की खोज किसने की? क्या प्रश्न है दोस्तों कि सतना में सन 1873 में भरहुत स्तूप की खोज किसने की? दोस्तों प्रश्न में ही एक कंटेंट आपका छुपा छुपा है, आपको पता होना चाहिए कि भरहुत स्तूप की खोज कब हुई थी सन 1873 में और ये किसने की थी, इसका आपको आंसर बताना। पहला ऑप्शन है आपका राघव दास, दूसरा ऑप्शन है अशोक, तीसरा ऑप्शन है आपका कनिंघम और चौथा ऑप्शन है आपका हेली वोडरस। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर तीसरा, कनिंघम। सतना में स्थित भरहुत स्तूप की खोज किसने की थी दोस्तों? कनिंघम ने की थी। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर। बारहवां प्रश्न है हमारा, मध्यप्रदेश में लगने वाला कुंभ का मेला किस नदी के तट पर लगता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, कई बार व्यापम की परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। पहला ऑप्शन है आपका काली सिंध नदी के किनारे, दूसरा ऑप्शन है आपका बेतवा के किनारे, तीसरा ऑप्शन है आपका नर्मदा के किनारे और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका शिप्रा नदी के किनारे। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर चौथा, शिप्रा नदी। मध्यप्रदेश में जो लगने वाला कुंभ का मेला है दोस्तों, जो कहाँ पर लगता है? उज्जैन में लगता है, जो कि शिप्रा नदी के किनारे पर लगता है। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि यह कुंभ का मेला बारह वर्षों में एक बार लगता है। ठीक है, कितने वर्षों में लगता है दोस्तों? बारह वर्षों में एक बार लगता है और यह मेला मध्यप्रदेश में लगने वाला सबसे बड़ा मेला है। ठीक है, बढ़ेंगे दोस्तों अगले वाले प्रश्न की तरफ।
तेरहवां प्रश्न है दोस्तों हमारा, भारत का लेजर परमाणु ऊर्जा अनुसंधान केंद्र मध्यप्रदेश के किस नगर में स्थापित किया गया है? पहला ऑप्शन है आपका ग्वालियर में, दूसरा ऑप्शन है आपका जबलपुर में, तीसरा ऑप्शन है आपका इंदौर में और चौथा ऑप्शन दोस्तों आपका भोपाल में। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर तीसरा, इंदौर में। भारत का लेजर परमाणु ऊर्जा अनुसंधान केंद्र मध्यप्रदेश के किस नगर में स्थापित किया गया है दोस्तों? इंदौर में। ठीक है, बढ़ेंगे दोस्तों अगले वाले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी परियोजना मध्यप्रदेश तथा गुजरात की संयुक्त परियोजना है? पहला ऑप्शन है आपका तुंगभद्रा घाटी परियोजना, दूसरा ऑप्शन है आपका तवा घाटी परियोजना, तीसरा ऑप्शन है आपका नर्मदा घाटी परियोजना और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका महानदी घाटी परियोजना। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर तीसरा, नर्मदा नदी घाटी परियोजना, जो कि मध्यप्रदेश और गुजरात की संयुक्त परियोजना है। ठीक है, बढ़ेंगे दोस्तों अगले वाले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है अगला, मध्यप्रदेश में राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना को कब लागू किया गया? पहला ऑप्शन है आपका सन 2004 में, दूसरा ऑप्शन है आपका सन 2005 में, तीसरा ऑप्शन है आपका सन 2006 में और चौथा ऑप्शन दोस्तों आपका सन 2007 में। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा, सन 2005 में। कौन सी योजना दोस्तों? राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना मध्यप्रदेश में कब लागू की गई थी? 2005 में। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर। प्रश्न है अगला, मध्यप्रदेश के कितने जिलों में अब मनरेगा योजना लागू है? पहला ऑप्शन है आपका 20 जिलों में, दूसरा ऑप्शन है आपका 50 जिलों में, तीसरा ऑप्शन है आपका 35 जिलों में और चौथा ऑप्शन तो वापस से दे दिया गया दोस्तों आपको 50 जिलों में। दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दूसरा और ऑप्शन नंबर चौथा, यानी कि इसका राइट आंसर होगा 50 जिलों में। ठीक है, मध्यप्रदेश के कितने जिलों में मनरेगा योजना लागू है दोस्तों? 50 जिलों में। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है दोस्तों आपका अगला, भिलाई इस्पात कारखाने में उत्पादन कब शुरू किया गया? पहला ऑप्शन है आपका सन 1970 में, दूसरा ऑप्शन है आपका सन उन्नीस सौ उनसठ में, तीसरा ऑप्शन है आपका सन 1965 में और चौथा ऑप्शन है आपका सन 1978 में। दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा, सन उन्नीस सौ उनसाठ में। भिलाई इस्पात कारखाने में उत्पादन कब शुरू किया गया दोस्तों? सन उन्नीस सौ उनसाठ में। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर।
प्रश्न अठारहवां है आपका, मध्यप्रदेश में कहाँ पर लाख बनाने का शासकीय कारखाना स्थित है? क्या बताना दोस्तों कि मध्यप्रदेश में कहाँ पर लाख बनाने का शासकीय कारखाना स्थित है? इस पहला ऑप्शन है आपका बानमोर में, दूसरा ऑप्शन है आपका झाबुआ में, तीसरा ऑप्शन है आपका उमरिया में और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका इंदौर में। ठीक है, तो इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर तीसरा, उमरिया में। मध्यप्रदेश में कहाँ पर लाख बनाने का शासकीय कारखाना स्थित है? उमरिया में। ठीक है, बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। प्रश्न है अगला बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न, मध्यप्रदेश के किस जिले में अखबारी कागज़ का कारखाना है? पहला ऑप्शन है आपका शाजापुर में, दूसरा ऑप्शन है आपका बुरहानपुर में, तीसरा ऑप्शन है आपका शहडोल में और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका देवास में। तो दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर दूसरा, बुरहानपुर में। मध्यप्रदेश के किस जिले में अखबारी कागज़ का कारखाना है दोस्तों? बुरहानपुर में। और बुरहानपुर में भी किस जगह पर दोस्तों? नेपा नगर में। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि अखबारी कागज़ का कारखाना कहाँ पर है मध्यप्रदेश में? नेपा नगर में है, जो कि किस जिले में आता है? बुरहानपुर जिले में आता है। ठीक है, देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न। प्रश्न है अगला, एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र मध्यप्रदेश में कहाँ पर स्थापित किया गया है? पहला ऑप्शन है आपका धार में, दूसरा ऑप्शन है आपका सागर में, तीसरा ऑप्शन है आपका उज्जैन में और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका इंदौर में। दोस्तों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीसरा, उज्जैन में। जी हाँ दोस्तों, उज्जैन में एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र मध्यप्रदेश में स्थापित किया गया है। ठीक है, कौन सी जगह पर? उज्जैन में। ठीक है, बढ़ेंगे अगले वाले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका इक्कीसवां, मध्यप्रदेश का एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना कहाँ पर स्थित है? पहला ऑप्शन है आपका होशंगाबाद में, दूसरा ऑप्शन है आपका हरदा में, तीसरा ऑप्शन है आपका बैतूल में और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका उज्जैन में। इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर तीसरा, बैतूल में। मध्यप्रदेश में एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना कहाँ पर है दोस्तों? बैतूल में स्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है अगला, मध्यप्रदेश में सूखा बंदरगाह कहाँ स्थापित किया गया है? पहला ऑप्शन है आपका मुरैना में, दूसरा ऑप्शन है आपका धार में, तीसरा ऑप्शन है आपका पीथमपुर में और चौथा ऑप्शन है दोस्तों आपका गुना में। इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीसरा, पीथमपुर में। तो चलेंगे दोस्तों अगले वाले प्रश्न की तरफ।
प्रश्न है अगला, मध्यप्रदेश के एम्पोरियम का नाम क्या है? पहला ऑप्शन है आपका वसुधा, दूसरा ऑप्शन आपका मृगनयनी, तीसरा ऑप्शन है आपका कलमाई और चौथा ऑप्शन है आपका इनमें से कोई नहीं। इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर दूसरा मृगनयनी। मध्यप्रदेश के एम्पोरियम का जो नाम है वो क्या है दोस्तों? मृगनयनी है। ठीक है, देखते हैं दोस्तों हमारा अगला प्रश्न। प्रश्न है अगला, मध्यप्रदेश में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में विकास दर कितने प्रतिशत निर्धारित की गई थी? पहला ऑप्शन है आपका चार दशमलव पाँच प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन है आपका पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत, तीसरा ऑप्शन है आपका सात दशमलव छः प्रतिशत और चौथा ऑप्शन दोस्तों आपका छः दशमलव चार प्रतिशत। इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीसरा सात दशमलव छः प्रतिशत। मध्यप्रदेश में जो दोस्तों ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना थी उसमें विकास दर जो है कितने प्रतिशत निर्धारित की गई थी? सात दशमलव छः प्रतिशत। ठीक है, बढ़ेंगे दोस्तों अगले प्रश्न पर। ये रहा दोस्तों हमारा अगला प्रश्न और आज का लास्ट प्रश्न। मध्यप्रदेश में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक बजट किस क्षेत्र में दिया गया है? पहला ऑप्शन है आपका परिवहन, दूसरा ऑप्शन है आपका सामाजिक सेवाएं, तीसरा ऑप्शन है आपका सिंचाई और चौथा ऑप्शन दोस्तों आपका ऊर्जा। इसका जो दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर दूसरा सामाजिक सेवाएं। ठीक है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में जो सर्वाधिक बजट किस क्षेत्र में दिया गया है दोस्तों? सामाजिक सेवाओं में। ठीक है, तो ये थे दोस्तों हमारे मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान के 25 महत्वपूर्ण प्रश्न। आज के लिए वीडियो में दोस्तों इतना ही। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और आप चाहते हैं कि हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही में bell icon को प्रेस कर दें जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और साथ ही अगर दोस्तों आप इस वीडियो का पीडीएफ फाइल पाना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं। आपको हमारे whatsapp group सेंड कर दिया जाएगा जहाँ पर आपको हमारे सभी वीडियो लेक्चर के पीडीएफ फाइल जो है बिल्कुल फ्री मिलेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री महाकाल।